साथियों, आपको याद होगा, मैंने लाल के लिए से जय अनुसंधान का आवान किया था, मैंने इस दसक को भारत का टेकेड बनाने की बात भी कही थी, मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगा, इसकी कमान हमारी IIT के स्टूडन्स ने भी समाल ली है, इसी महेंने 14-15 अक्तूबर को सभी 23 IIT अपने इनोवेशन्स और रिसर्च प्रोजेक्ट को प्रदर्शित करने के लिए पहली बार एक मंच पर आए, इस मेले में देश भर से चुन कर आए स्टूडन्स और रिसर्चर्स उन्होंने पचतर से अधिक बहतरिन प्रोजेक्ट को हेल्ट केर, एग्रिकल्चर, रोबोटेक्स, सेमिकंडक्टर, 5G कॉन्युकेशन्स ऐसी डेर सारी थिम्स पर प्रोजेक्ट मनाए गए थे, वैसे तो यह सारे ही प्रोजेक्ट एक से बढ़कर एक थे, लेकिन मैं कुछ प्रोजेक्ट के बारे में आपका ध्यान अकर्षित क करना चाहता हूँ, जैसे IIT भूमनेश्कवर की एक टीम ने नवजात सिच्वों के लिए पोर्टेबल वेंटिलेटर विक्सित किया है, यह बैटरी से चलता है और इसका उप्योग दूर धराज के एक शेत्रों में आसानी से किया जा सकता है, यह उन बच्चों का जीवन ब टेक्नोलोजी हो, 5G हो, हमारे बहुत सारे शात्रों इनसे जुड़ी नई टेक्नोलोजी विक्सित करने में जुटे हैं, कही सारी IIT मिलकर एक बहु भाशक टोजेक पर भी काम कर रही हैं, जो स्थानिय भाशाओं को सीखने के तरीके को आसान बनाता है, यह प्रोजेक्ट नई राष्टिय सिक्षानीती को, उन लक्षों को प्राप्ती में भी बहुत मदद करेगा, आपको यह जानकर भी अच्छा लगेगा, कि IIT मडरास और IIT कानपुर ने भारत के स्वदेशी 5G टेस्ट बेड को त्यार करने में अग्रणी भूमी का निभाई हैं, निश्चित मुझे यह भी उमीद है कि IIT से प्रेणा लेकर दूसरे इंस्टिटूशन भी अनुसंधान एवं विकास से जुड़ी अपनी एक्टिविटीज में तेजी लाएंगे